और एक बड़ी खबर इस वक्त सामने आ रही है, रांची के महाधर्माध्यक्ष Cardinal Telesphore P Toppo का निधन हो गया है। बता दें कि बीते दिन ही उनकी तबीयत बिगड़ी थी, जहां पर उनका इलाज चल रहा था और ये बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पर जानकारी मिल रही है कि कार्डिनल का निधन हो गया है। और ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी अंजनी लाइव हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अंजनी, बड़ी खबर सामने आ रही है, Cardinal Telesphore P Toppo का निधन हो गया है।
इस खबर जैसे ये खबर आई, ये यकीन नहीं हो रहा था कि ये खबर सच है, लेकिन ये आधिकारिक रूप से यदि देखेंगे तो तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर जो है Cardinal Telesphore P Toppo ने अंतिम सांस ली है मांडर के लिवियंस हॉस्पिटल में। पिछले कई वर्षों से वो बीमार चल रहे थे और कार्डिनल भी थे, तो हम कह सकते हैं कि पूरे राज्य के लिए एक बड़ी क्षति है, क्योंकि इस क्षेत्र के वो पहले कार्डिनल बनाए गए थे। और आप समझ सकते हैं कि ईसाई जो रोमन कैथोलिक मिशन होता है उसमें कार्डिनल जो है पोप के बाद सबसे बड़ा पद होता है और इसी कार्डिनल के रास्ते लोग आगे पोप भी बनते हैं। तो Jharkhand के लिए राजधानी रांची में जो मसीही विश्वासी हैं वो शोक की लहर है और तमाम जाति धर्म के लोग जो है हर कोई इस खबर सुनने के बाद शोकाकुल है।
बिल्कुल अंजनी, ये बहुत ही दुखद खबर सामने आई है और जो जानकारी मिल रही है कि पिछले कुछ दिनों से उनकी तबीयत बिगड़ी हुई थी और कल से ये जो हालात उनकी स्वास्थ्य स्थिति थी वो और ज़्यादा बिगड़ गई थी।
ऐसा इसलिए कह रहा हूँ।
जानकारी मिल रही है कि उनके फेफड़ों में पानी भरने के कारण अचानक से उनकी स्वास्थ्य में ये हम गिरावट देखने को मिला था।
देखिए, Cardinal Telesphore P Toppo की उम्र लगभग चौरासी बरस थी और पिछले एक वर्षों से वो लगातार बीमार चल रहे थे और डॉक्टरों की निगरानी में वो थे और जब तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ी तो मांडर के लिवियंस हॉस्पिटल में उन्हें एडमिट किया गया। और जो कल जब मैं बिशप हाउस में बातचीत कर रहा था तो उसी समय बताया गया था कि वो बातचीत करना और खाना पीना भी वो बंद कर दिए हैं। तो उसी सब तमाम लोग लगातार प्रार्थना कर रहे थे। देखिए, Cardinal Telesphore P Toppo जो का जो जन्म है ये 15 अक्टूबर 1939 में गुमला गुमला के चैनपुर में हुआ था। और आप समझिए सुदूर ग्रामीण इलाके में रहने वाला शख्स जो है अपनी मेहनत लगन से कैसे धीरे धीरे आगे बढ़ता है।
आगे वो एमए तक की पढ़ाई उन्होंने रांची यूनिवर्सिटी के पीजी डिपार्टमेंट से उन्होंने हिस्ट्री में मास्टर्स भी किया था और धर्म गुरु भी रहे थे। और जो धर्म की जो पढ़ाई है वो संत अल्बर्ट कॉलेज से उन्होंने धर्म की पढ़ाई की थी और विशेष आगे जो धर्म की पढ़ाई है वो रोम से उन्होंने किया था और रोम आना जाना भी उनका लगातार बना रहता था। और क्रिसमस के समय में, क्रिसमस के बाद जो है सर्वधर्म सम्मेलन होता था। तो आप समझिए कि वो किस तरह से उनकी सोच रही थी कि सभी जाति धर्म के लोगों के साथ वो क्रिसमस का केक भी काटा करते थे। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं अब ऐसा नहीं होगा।
बिल्कुल अंजनी, और कार्डिनल टोप्पो की बात करें तो उनका हमेशा से एक सपना रहा था महागिरजाघर निर्माण का, जो उन्होंने पूरा भी किया था। एक बहुत अहम भूमिका उनकी रही थी यहाँ पर।
देखिए, जिस तरह से जब वो रांची के ये आर्च बिशप बने थे तो उसके बाद से जो तमाम जो गतिविधियां थी वो काफ़ी सुचारू रूप से चलाते थे। और कैसे जो समाज का जो गरीब तबका है उसको लेकर वो हमेशा चिंतित रहते थे, परेशान रहते थे। तो आप समझ सकते हैं कि वो किसी में आपको मतलब ऐसा नहीं है कि सिर्फ वो ईसाई मसीही विश्वासी लोगों पर ही ध्यान देते थे, वो अन्य जाति धर्म के लोगों से भी मिलते थे और उनकी परेशानी होती थी। आ, किसी को डॉक्टर डॉक्टर से दिखाना है या किसी को कुछ अलग तरह से आर्थिक मदद चाहिए। आ, कई लोगों को आ, ये अपने हाथों से आ, साइकिल रिक्शा दिया है, सिलाई मशीन दी है। तो आप समझ सकते हैं कि एक रोमन कैथोलिक मिशन का एक धर्म गुरु जो कार्डिनल रहा था वो हमेशा से जो है गरीब तबके और पूरे भारत के कल्याण के लिए वो प्रार्थना करते थे। दुखद घड़ी है। देखिए, मैं Cardinal Telesphore P Toppo को लगभग पंद्रह साल मैंने खुद कवर किया हूँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, और हम हमारे साथ एक अलग तरह की इंटीमेसी रही थी। जब ये सूचना उन्हें मिलती थी कि मैं वहाँ मिलने गया हूँ या बाइट लेने गया हूँ, तो वहाँ रहने वाले तमाम जो फादर्स होते थे वो कहते थे आपका चेला आ गया है। तो एक अलग तरह का लगाव था, बहुत ही सहज थे। देखिए, लगभग वो आठ से नौ भाषा वो बोलते थे, मतलब सादरी तो बोलते ही थे, अंग्रेजी तो बोलते ही थे, और कई विदेशी भाषाओं का उन्हें ज्ञान था और उस पर वो बातचीत करते थे। जब रोम से या इटली से जब फादर या अलग जो हायर अथॉरिटी के जो लोग आते थे तो उनसे उनसे इंटरेक्ट करते थे। तो हम कह सकते हैं कि राज्य के लिए, रांची के लिए भी एक बड़ी क्षति है।
बिल्कुल अंजनी, और आज उनके निधन की एक खबर सामने आई है, लेकिन उनकी कुछ अंतिम दिनों की बात करें तो रांची से कुछ 25 मीटर मीटर दूर संतना वृद्धाश्रम में भी वो कुछ दिन रहे, जिसके बाद मांडर के अस्पताल में उन्हें भर्ती कराया गया।
देखिए, वो राजा हुलातू में वो रहते थे और फिर वो उनका जो इलाज है वो मांडर हॉस्पिटल में जब तबीयत बिगड़ गई तो उन्हें मांडर हॉस्पिटल में एडमिट किया गया। और एक हम कह सकते हैं कि जैसे जैसे उम्र बढ़ रही थी तो उनकी परेशानी भी बढ़ रही थी और यही वजह है कि अंतिम समय में वो खाना भी छोड़े, बातचीत करना भी छोड़े। और उनकी एक दिली तमन्ना थी कि एक बड़ा जो हॉस्पिटल है उसका निर्माण रांची में किया जाए। तो ये सपना एक अधूरा रह गया क्योंकि उनकी ख्वाहिश कुछ अलग थी। तो हम कह सकते हैं कि आने वाले समय में उनकी जो ख्वाहिश बाकी रह गई है वो तमाम दूसरे जो लोग हैं वो पूरा करेंगे। तो देखिए, कार्डिनल बनने के बाद जो है प्रभा, रांची या भारत का जो है इटली और रोम से कई लोग यहाँ आते थे, प्रतिनिधि आते थे और हम कह सकते हैं कि एक या दो बार उन्हीं के समय में पोप भी रांची आए थे। तो अपने धर्म के प्रति उनका जो समर्पण होता था वो देखते बनता था।
बिल्कुल अंजनी, कह सकते हैं कि आज उनके इस जीवन का सफर खत्म हो चुका है, लेकिन अपने इस पूरे जीवन से काफी प्रेरणा उन्होंने कई लोगों को दी।
तो हमें लगता है।
बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारियों के लिए।